नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नमृता इस बार एक दिसंबर से कई बड़े नियम लागू होने वाले हैं और इससे पूरे भारत के लोग काफी प्रभावित होंगे उसी कड़ी में पंजाब नैशनल बैंक अपने ग्रहकों के लिए एक दिसंबर से पैसे निकालने के नियमों में बदलाव कर रहा है पिएनबी की तरफ से दी गई जानकारी की माने तो एक दिसंबर से कैश निकालने का नियम बदल जाएगा एक दिसंबर से PNB One Time Password Based Cash Withdrawal सुविधा लागू करने जा रहा है जिसमें अगर आप PNB से एक बार में 10,000 से ज्यादा पैसे निकालते हैं तो उसके लिए OTP की जरुवत होगी PNB की माने तो इस सुविधा से ग्रहाकों को फायदा होगा और ये नियम काफी सिक्योर होगा आपने अकसर बैंक से धोका धड़ी का मामला देखा ही होगा या पेपर में पढ़ा होगा जिससे ग्रहाकों को काफी नुकसान उठाना पड़ता है इसी के लिए बैंक समय समय पर नए नियम लाते रहते हैं और PNB में ये बदलाव उसी का हिस्सा है यहाँ पर एक जानकारी देते चलें कि PNB से पहले ये नियम भारत के सबसे बड़े बैंक SBI अपना चुका है और SBI के ग्रहाक इस नियम का फायदा उठा रही है उसी को देखते हुए PNB ने भी ये नियम लाने का फैसला किया है जो 1 दिसंबर से लागू होगा इस नियम के मताबिक रात 8 बजे से सुभा 8 बजे तक ये नियम लागू रहेगा इसका मतलब ये है कि इस समय में PNB का कोई भी ग्रहाक ATM से 10,000 से ज्यादा अमाउंट निकाल सकता है लेकिन उसके लिए आपको ATM पर मुबाइल रखना जरूरी होगा क्योंकि अगर आपके पास मुबाइल नहीं तो आप OTP नहीं डाल पाएंगे इसलिए आपको साबधानी रखनी है और जब भी इस नियम का फाइदा उठाना चाहते हैं तो इसके लिए मुबाइल साथ रखे इसलिए हमारी राय है कि अगर आप PNB के खाता धारक है और इस नियम का फाइदा उठाना चाहते हैं तो मुबाइल अपने पास रखे और रात को 8 बजे से सुबह 8 बजे तक ये फायदा उठाए